आदाब, मैं हूं आपके साथ गुलशन सैफी और आप देखना शुरू कर चुके हैं News Folder. मुसलमान एक ऐसा शब्द जो राजनीति को लेकर शोभा देता है और आजकल मुसलमान शब्द से राजनीति भी खूब हो रही है। मुसलमान अपनी बदहाली के लिए लगातार अलग अलग राजनीतिक संगठनों को जिम्मेदार ठहराते आए हैं। मुसलमान अपने पिछड़ेपन के लिए हमेशा दूसरों को जिम्मेदार ठहराते आए हैं, लेकिन आज वक्त आ चुका है कि मुसलमान, अगर हम अल्पसंख्यकों की बात करें, जैनी, यहूदी, पारसी, सिख और मुस्लिम, इन सब में अगर अल्पसंख्यकों की बात करें तो सबसे ज्यादा संख्या मुसलमानों की है। अगर मुसलमान अल्पसंख्यकों में सबसे ज्यादा हैं तो निश्चित रूप से हमें मजबूत होना चाहिए था, हमें आगे होना चाहिए था, हमारा एजुकेशन रेशियो बहुत ज्यादा होना चाहिए था। लेकिन हमारे एजुकेशन रेशियो की हकीकत क्या है? एक आंकड़ों के मुताबिक स्नातक की पढ़ाई करने में मुसलमानों का रेशियो 2.75% है, यानी 100 लोगों में केवल 2.75% लोग ही स्नातक तक की पढ़ाई करते हैं, जिसमें अकेले महिलाओं का 36.25 का आंकड़ा है। यानी महिलाएं स्नातक की पढ़ाई करने के लिए पुरुषों के मुकाबले 50% पे भी नहीं आती। वहीं अगर हम जीएआर की बात करें तो मुसलमानों का जीएआर है 14.5। अगर हम हायर सेकेंडरी की बात करें तो वहीं जो आदिवासी हैं उनका जीएआर है 14.4, यानी महज 0.1% मुसलमान आदिवासियों से जीएआर यानी हाई सेकेंडरी में आगे हैं। बड़े ताज्जुब की बात है कि आदिवासी ऐसी जगह रहते हैं, पहाड़ी इलाकों में, जंगली इलाकों में, रिमोट इलाकों में, जहां सुविधाएं नहीं होती, लेकिन मुसलमान शहरों में रहते हैं, कस्बों में रहते हैं, बस्तियों में रहते हैं, उसके बावजूद 0.1% केवल हम उनसे आगे हैं। अगर हम एक रिपोर्ट की बात करें तो मुसलमानों में 50% बच्चे हायर सेकेंडरी आते आते स्कूल छोड़ देते हैं। ये आंकड़े मैं आज आपके साथ क्यों साझा कर रहा हूं, क्योंकि एक जमीनी हकीकत को तलाशना आज हम सबकी जिम्मेदारी है। हम सबका फर्ज बनता है कि हम अपने समाज के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने समुदाय के लिए कुछ ऐसा करें। अगर कर नहीं सकते तो सोच दें और सोच के साथ साथ उस दिशा में उन लोगों को जाने के लिए प्रेरित करें जहां आने वाला कल आज की तरह भयानक काला सच नहीं हो।
हम राजनीतिक दलों को जिम्मेदार ठहरा सकते हैं कि मुसलमान आज अमुक अमुक दल की वजह से पिछड़े हुए, मुसलमान आज फलाना फलाना पार्टी की वजह से पिछड़े हुए, ऐसा नहीं है। एक कोरी हकीकत यह भी है कि हम लोग समाज की मुख्य धारा में नहीं आ पाए। शिक्षा का स्तर मैंने आपको बता ही दिया है कि स्नातक की पढ़ाई करने के लिए दो दशमलव सात पांच और अगर हायर सेकेंडरी की बात करें तो आदिवासियों से एक प्रतिशत हम आगे हैं। आज़ादी के सतहत्तर साल बाद आज हम यहाँ खड़े हैं एजुकेशन में। तो हमारा मुकाबला, अगर वही अल्पसंख्यकों की बात एक और मैं कर दूं कि जैन समुदाय भी अल्पसंख्यकों में आता है, लेकिन उनका एजुकेशन रेशियो छियासी दशमलव दो पांच है, जो मुसलमानों के मुकाबले कहीं नहीं ठहरता। मुसलमानों की अगर आबादी की बात करें तो साल 2011 में जो जनगणना हुई, क्योंकि उसके बाद जनगणना नहीं हुई है, उसके लिहाज से 19 प्रतिशत से ज्यादा भारत में मुसलमानों की जनसंख्या है, जो आजादी के वक्त चौदह दशमलव सात पांच थी। दोस्तों, ये आंकड़े मैं आज भारी मन से साझा कर रहा हूं, मुझे खुशी नहीं हो रही इन आंकड़ों को बताते में, लेकिन मजबूरी है कि अपने समाज, अपनी समुदाय, अपनी कम्युनिटी को एक सच से रूबरू करवाने की। हमारे बच्चे शाम को बाप की मोटरसाइकिल, बड़े भाई की मोटरसाइकिल या उनकी कार लेकर कॉलोनियों के चक्कर काटते हैं, तेज तेज म्यूजिक सिस्टम पर गाने सुनते हैं। अगर उन्हें ढूंढना हो तो गली कोनों पर ढूंढा जा सकता है या खंडर पार्कों में वो पाए जाते हैं। कोई टाइमिंग नहीं, कोई टेबल नहीं। हाँ, कंपटीशन हम कर रहे हैं, लेकिन शिक्षा में नहीं। कंपटीशन हमारा इस बात में है कि पड़ोसी का गेट हमसे बड़ा कैसे, पड़ोसी के पास हमसे बड़ी गाड़ी कैसे, पड़ोसी के पास हमसे ऊंची छत कैसे, पड़ोसी के पास हमसे अच्छे कपड़े कैसे, लेकिन पड़ोसी के पास हमसे अच्छी शिक्षा हो, इस बात का हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों, आज गुलशन सैफी इस रिपोर्ट को पेश करते हुए भारी मन से बात कहना चाहता है कि मैंने कई ग्रुपों में ही महसूस किया, हमारे समाज के लोग, हमारे भाई बंधु उस ग्रुप में घंटों एक एक आदमी डेढ़ डेढ़ सौ मैसेज करता है, दो दो सौ मैसेज करते हैं, बिना वजह की बहस, बिना वजह की राजनीतिक द्वेष, बिना वजह का कोई तूल तूफान, लेना एक ना देना दो, घंटों की बहस। और जिन भाइयों को लिखना नहीं आता वो मुंह से बोल बोल करके वहां ग्रुप में मैसेज करते हैं। क्या ऐसे हम आगे बढ़ पाएंगे? क्या हम ऐसे यूनिटी में होने के बाद मजबूत हो सकते हैं? हमारे बच्चों का यह नहीं पता कि शाम को कहाँ घूम रहे हैं, दोपहर में कहाँ घूम रहे हैं, रात को कहाँ घूम रहे हैं। बाप जो है ग्रुप में लड़ रहा है, बच्चे स्कूल जाने को राजी नहीं। ये एक कड़वा सच है।
सुधार होता दिख रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सुधार नहीं हो रहा है, नई पीढ़ी सुधर रही है, नई पीढ़ी आज स्कूल जा रही है, लेकिन रेशियो और आंकड़े अगर सच्चर कमीशन की बात की जाए और सच्चर कमीशन की रिपोर्ट को पढ़ा जाए तो निश्चित रूप से हर मुसलमान की आंखों में आंसू आ जाएंगे दयनीय स्थिति देखते हुए। लेकिन मैं उस रिपोर्ट को पढ़ना नहीं चाहता, मैं केवल आप लोगों से यही अपील करना चाहता हूं, समय बदल रहा है, नई तकनीक, नया समाज, नई मुख्यधारा आपका इंतजार कर रही है, बाहें फैलाए, और आप वहीं के वहीं खड़े हैं। आप थोड़ा सा आगे बढ़िए, हिम्मत कीजिए और समाज की मुख्यधारा में आइए। ग्रुप में बहस ना कीजिए, ना फालतू पचड़ों में पड़िए। कोई राजनीतिक दल आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, आप अपनी जड़ें खुद कमजोर कर रहे हैं, आप अपने आप को कमजोर बनाने के लिए खुद जिम्मेदार हैं, ये कड़वा सच है। और मैं एक चीज और आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपके घर में पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं तो उन्हें पढ़ाइए लिखाइए, एक रोटी कम खाइए, लेकिन समाज के बच्चों को पढ़ाइए। और मैं एक बात यहाँ बिल्कुल साफ कर दूं, ये बात मैं समाज के हर व्यक्ति को नहीं कह रहा हूं, केवल उन लोगों के लिए कह रहा हूं जो अभी तक पिछड़े हुए हैं, जो इस बात से अज्ञान हैं, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं या पढ़ाई करने की दिशा में चल चुके हैं, उन्हें मेरी शुभकामनाएं, मेरी दुआएं और मेरी ओर से वेल विशेष। लेकिन जो लोग आज भी पढ़ाई के महत्व को नहीं समझते, यानी उस लाइन पर नहीं आ पा रहे हैं जिससे हमारा समाज आगे बढ़ेगा, तो उन लोगों से हमारी गुजारिश है कि वो इस पर ध्यान दें। अल्पसंख्यक होने के नाते हम संख्या में ज्यादा हैं, ये बात तय है कि माइनॉरिटी में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन मुसलमानों की है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आज हमें अपनी बच्चियों की शादी करनी पड़ती है या अपने घर के छोटे मोटे कार्यक्रम करने पड़ते हैं, तो हमें दूसरे समाज की धर्मशाला, दूसरे समाज के मैरिज हाउस और दूसरे समाज के धार्मिक स्थलों का हमें सहारा लेना पड़ता है। क्यों हमारे समाज के धर्मशाला या अपने मैरिज होम नहीं है जो निशुल्क समाज से पिछड़े लोगों को उचित? आज हमें अपने घर में कोई सामाजिक काम करना हो या अपनी बच्चियों की शादी करनी हो तो हमारे जहन में कभी नहीं आएगा कि हमारे समाज की कोई धर्मशाला है, हमारे समाज का कोई बारात घर है जहां जाकर हम शादी कर लें या अपना सामाजिक काम कर लें। हमारे जहन में एक तस्वीर उभरेगी कि अमुक अमुक समाज का धर्मशाला है, अमुक अमुक समाज का बारात घर है, हम वहां जाकर अपने काम निपटा लें। ऐसी पहल हमारे से क्यों नहीं हो सकती? जब दूसरे समाज कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते? जबकि हम बहुसंख्यक के बाद में दूसरे नंबर की आबादी पर हैं, तो हम इस काम को क्यों नहीं कर सकते? क्या वजह है कि वो लोग सामाजिक काम कर जाते हैं, धार्मिक काम कर जाते हैं और दूसरे लोगों को भी उसका लाभ पहुंचता है? शिक्षा के नाम पर हमारे धार्मिक मदरसे उपलब्ध हैं, लेकिन शिक्षा के नाम पर, फ्री कोचिंग के नाम पर, आईएएस बनाने के नाम पर, मेडिकल इंजीनियर क्लियर कराने के नाम पर या हायर एजुकेशन के नाम पर हमारे पास कोई ऐसे कोचिंग नहीं मिलते जहां हमारे गरीब परिवारों के बच्चे तालीम हासिल कर सकें। अगर जब जगह ही नहीं होगी, कोचिंग ही नहीं होगी, तो आसमान से IPS, IAS, doctor, engineer, pilot नहीं टपकेंगे। इनको बनाने का एकमात्र ही रास्ता है पढ़ाई, और उसका साधन हमारे समुदाय के पास नहीं है। अगर हम कुछ बड़े संस्थानों को छोड़ दें, नजरअंदाज कर दें, तो मैं गारंटी देता हूं कि पूरे समुदाय से 20 नाम पूरे हिंदुस्तान में आप बड़े कोचिंग सेंटर के नहीं गिना सकते जहां समुदाय के लिए फ्री कोचिंग सुविधा उपलब्ध हो। हमारी कम्युनिटी में कुछ लोग महंगी शादी करते हैं और वो एक नजीर बनती है, महीनों तक लोग उसकी चर्चा करते हैं कि ऐसा फाइव स्टार होटल जैसा खाना और चार पांच महंगी गाड़ी उसने दहेज में दी। लेकिन वहीं उसी व्यक्ति के मोहल्ले में अगर हम ये बात करें कि कोई फ्री कोचिंग सेंटर है तो जवाब होगा नहीं। मैं गुलशन सैफी इसी समाज का हिस्सा हूं, मैं भी मुसलमान हूं, मैंने भी इस दंश को झेला है। आज वीडियो बनाने का यही मकसद है कि लोग इस बात को समझें कि शिक्षा के स्तर में हम कहां खड़े हैं। हाँ, फालतू के कंपटीशन को हम नजरअंदाज करते हैं, बेकार की बहस को हम हटा देते हैं। वीडियो बनाने का यही मकसद है कि हम लोग जागरूक हों और मिलकर कुछ ऐसे अच्छे कोचिंग सेंटर या एजुकेशन की व्यवस्था करें जिससे आने वाली पीढ़ी इस दाग से मुक्त हो। वरना दोस्तों, पिछड़े तो हम आज भी हैं, कल भी हो जाएंगे तो कौन सा फर्क पड़ जाएगा। वक्त है तो समझने की। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर इसको फॉरवर्ड कर दें अपने किसी भाई के पास, शायद वो इस वीडियो का लाभ ले ले। जय हिंद।